भारत के सबसे रोमान्चक गेमिंग प्लाटफॉर्म विंजो पर हैं सतर से भी ज्यादा गेम्स तो खेलो अपने मन पसंद गेम्स और रोज जीतो करोडो के इनाम डाउनलोड नाउ प्रॉम विंजोगेम्स डाट कॉम केम में वितिया जोकिम चामिले और इसकी आदत लग सकती है जिम्मेदारी और अपनी जोकिम पर खेले नमस्कार महुष शिवेनर स्रवास्तो और आप देख रहे हैं यूपी तक यूपी तक की इस खास पेशकर्स में एक बार हम आपके सामने फिर से हाजिर है इसमें हम बात करते हैं कैसी शक्सित के बारे में जिससे पता चलता है कि वो शक्स कैसे अपनी छेतर में देरे-देरे-देरे करके चर्चित हुआ और फिर एक दिन उसकी चर्चा इतनी बड़ी कि वो आम से खास आदमी हो गया फिर चाहे हो अपरादी हो कोई पॉलिटीशन हो बिजनेसमेन हो या फिर कोई और इंसान आज हम जिसकी बात करना जा रहा हैं वो पहली बार विधायक बना और विधायक बनने के फौरण बाद ही वो मार दिया गया अपने कारेकाल के दौरान वो सिटिंग विधायक था उसकी हत्या की गई लेकिन उसकी हत्या से जो कहानी सामने आई उससे पता चला कि कैसे उत्रप्रदेश में अपराद का बोल बाला है और कैसे अपरादियों और पॉलिटीशन के 20 मिली भगत ने चीजों को बदल के रख दिया है हम बात कर रहें कैसे जो की भारती जिनता पार्टी का उसक्त विधायक था और उसी की हत्या के चलते आज कल इक अपराद पर शामत आई हुई है हम बात कर रहें हैं बीजेपी के विधायक रहे कृश्ण नन्रायकी जो की महुदाबाद से विधायक थे और साल 2002 से देकर 2005 के बीच में जब विधायक थे तभी उनकी हत्या कर दी गई और हत्या उनकी की मुक्तार अंसारी और उसके खास लोगों ने और आज की तारीक में मुक्तार अंसारी जितनी चर्चा में है उससे पहले चर्चा में आने के लिए उसने जब हत्या की उसके बाद पहली बा ता उसके रिष्टदार की हार हो गए और इस हार को मुक्तार अंसारी बर्दाश्ट नहीं कर पाया हालाकि जिस वक्त हत्या हुई उस वक्तार अंसारी जेल में था लेकिन वहीं रहते हुए उसने इस पूरी साज़िश का ताना बाना बुना जाँच में पदा चला कि करशन नहीं हुआ और आखिरकार क्यों इतनी देरी की गई कि कि अध्या कर दी गई जीद गई इस जीद और मक्तारण साइब का दूरदर तो क वास्ता नहीं था इसी लिए उन्हें इस बात को द्यूंगीटा से नहीं लिया 29 नॉब्र 2005 को जब वह अपने किसी रिष्टार के नहीं एक प्राइवेट फनक्सन- काप्र समारों को ने उन्हें घेर कर मारा और उस पूरे हत्याकान में पहली बार एके 47 गन का इस्तेमाल हुआ था जो की मुक्तार अंसारी के तरफ से इंतिजाम की गई थी और इसी के साथ तोड़ा चला कि कैसे अपराधियों और स्टेष और तमाम दूसरे अधिकारियों का भी काम करता है हाला कि कि क्रिशना रंग्राय को स्टेफ के अधिकारियों पहले ही चता दिया था क्योंके मंडर की साटीश हो रही है लेकिन अधिकारीयोंने सौरक्षा के लिए कोई कदम ह juice ओठाया और नहीं कृछ्षन र creating तरफ स कई लोगों ने ताबर तोड गोलियां चालें शुरू कर दी एक ए 47 से उस वक्त कृष्णन राय के शरीव से 67 गोलियां निकली थी इतिहास में दर्ज है कि ये सबसे बड़ा मर्डर का मामला था जिसमें 7 लोगों की हत्या की गई थी किश्ण अनंद समयत तमाम लोग मारे गए मौकाई वारदात पर ही उसके बाद पूरे राजनीतिक हलके में प्रशासन में पुलिस में हड़कम मजगया सब के जुबाँ पर एक ही नाम था कि आखिरकार किसने इतनी बड़ी दुश्मनी का बदला लेने के लिए ये हत्याकार को अंजाम दिया है शुरुआती जानत में ही साफ हो गया कि मुक्तार अनसारी और उसके लोगों का इस पूरे मामले में हाथ है लेकिन उस वक्त की सरकार ने किसी भी सूरत में मुक्तार अनसारी के खिलाफ कोई एक्शन नहीं होने दिया दरसल इस सबका सिल्चला शुरू हुआ तब जब किशनानंद राय को मारने के लिए मुक्तार अनसारी किसी से फोन पर LMG यानि लाइट मशीन गन को खरीदने की बात कर रहा था दरसल आर्मी से एक भगोड़ सिपाही ने वो LMG बेचने के लिए सोधा किसी अपरादी से किया था उस अपरादी के जरिये मुक्तार अनसारी को पता चला कि LMG जैसा विपन मार्केट में बिकने के लिए अवाइद रूप से तयार है और उसी के सौधे के लिए वो लगातार फोन पर बात करता था इस फोन की बातचीत को STF ने रिकॉर्ड किया और रिकॉर्ड करने के बाद अपने आला अधिकारियों को बताई लेकिन आला अधिकारियों ने भी इस बात को अंसुना कर दिया वजह चाहा जो भी रही हो लेकिन उस वक्त जो भी सरकार थी उस सरकार के रहते मुक्तार अंसारी को वरध हस्त प्राप था ना सिर्फ वो जेल में मज़े से रह रह रहा था बलकि उसके अंदर से अपने नेटवर्क को मजबूत करने का भी काम कर रहा था और पुलिस प्रशासन हाथ पर हाथ धरे बैठा था LNG जैसी सोफिस्टिकेटड गन को खरिदने का सौधा फोन पर हो रहा था लेकिन किसी अधिकाई ने उससे पूछताश करने की जहमत नहीं उठाई और इसी जानकादी के अधार पर उस वक्त डिप्टी एस्पी रहे शैलेंज सिर्न सिंग ने एक रेड डाली जिसमें LMG समेथ वो न सिर्फ सिपाही पकड़ा गया बलकि और भी लोग गिर्फतार हुए और उसके बाद लगातार सरकार और पुलिस का दबाओ इतना बढ़ा कि शैलेंज सिंग को स्टीफा देना पड़ा और बहुत मजबूरी में इस्तिफा देने के बाद शैलेंज सिंग ने साफ तोर पर अपने इस्तिफे में रहा था कहा था कि इस वक्त पुलिस विभाग का अपराधी करन हो चुका है जिसकी वज़े से अपराधियों का पूरा कंट्रोल पुलिस विभाग पर रहता है और इसी के चलते वो इस्तिफा दे रहे हैं कि किसी भी सूरत में उसकी हत्या करना मुक्तार अंसारी के लिए बेहत जरूरी तो हो ही गया था लेकिन इसके जरिये मुक्तार अंसारी ये साफ संदेश देना चाहता था कि जो भी मुक्तार के रास्ते में आएगा उसका अंजाम बेहत बुरा होगा इसलिए वो LMG जैसी गन से वो हत्या करना चाहता था लेकिन जब वो लोग पकड़े गए उसके बाद हत्या करने के लिए उसने AK-47 जैसी sophisticated गन का इस्तेमाल किया जिसमें सरसट गोलियां उस वक्त प्रशन अन्राय के शरीर से निकले थी उस वक्त उत्रप्रदेश में सरकार किसी और के थी और भारती जिनता पार्टे चाहती थी कि इस पूरे मामले के निस्पक्ष जांच के लिए CBI की जांच बेहर जरूरी है लेकिन सरकार किसी भी सूरत में इस पूरे मामले में CBI की जांच नहीं करने देना चाहती थी इसलिए उसने मामला लोकल पुलिस से सीवी सी आईडी को दे दिया सीवी सी आईडी में जाने के बाद दबाव इतना बढ़ा कि उस वक्त सीवी सी आईडी के इंचार्ज रहे जिस भी अधिकारी थे उन्होंने साफ पर मना कर दिया कि वो इस पूरे मामले में आप जांच नहीं करना चाहते क्योंकि मुक्तार के लोगों की तरफ से उन पर भाई दबाव है लोकल पुलिस ने फिर से जांच शुरू की लेकिन उस पूरी जांच में कहीं भी मुक्तार को शामिल पाया जाने की बात नहीं कही जा रही थी यानि हर तरह के से पूरे मामले को दबाने की कोशिश हो रही थी ऐसे में कशननराय की पत्नी को किसी ने कानूनी सलादी कि अदालत के जरीय अगर इसमें कोशिश की जाए तो पूरे मामले में नयाय मिल सकता है आखिरकार अदालत ने इस बारे में आदेश दिया कि इस पूरे मामले के CBI जाच की जाए तब ये पहला जटका था जिसमें मुक्तार अंसारी के लिए मुश्किल बढ़ रही थी लेकिन मुक्तार अंसारी के लिए जाच के लिए अगर किसी भी तरीके की जरूरत थी तो उसमें सरकार की परमिशन की जरूरत थी इसलिए सरकार के पास इस बात की अरजी अधिकारी ने दी कि क्या इस पूरे मामले में उक्तार अंसारी से पूस्ताच की जा सकती है क्योंकि एक तो मुक्तार अंसारी नेता थे दूसरे उस वक्त विधायक भी थे और इसी के चलते किसी विधायक से पूस्टाश करने के लिए जरूरी होते है सरकार की सहमती लेना और इसी के चलते जब सरकार से सहमती ले जानने की बात की तो सरकार में उनसे पूस्टाश करने की परमिशन देने से साफ मना कर दिया विपक्ष ने उस वक्त बहुत हंगामा किया, सवाल उठाए, प्रदर्शन हुए और नारेबाजी भी हुई, बावजुद इसके इस बात की पर्मिशन नहीं दी गई, मामला साल दर साल ऐसे ही चलता रहा प्रशनरान राय की हत्या के बाद भी मुक्तार अंसारी पर किसी भी तरीके की मुश्किल नहीं बढ़ रही थी, एक तरफ बीजेपी का एक नेता हत्या में मारा गया था और उसके साथ कई और लोग मारे गये थे, ये यूपी के अपराद की इतिहाश की बहुत बड़ी घटन थी, जिसमें एक साथ साथ लोग की हत्या की, जिसमें से एक सिटिंग विधायक भी शामिल था, बावजूद इसके अपराद की दुनिया में ये साफ तर पर जाना जा रहा था, कि मुक्तार अंसारी अपराद की दुनिया में इससे पहले ही कदम रख चुका था, और साल 2005 त पुलिस और प्रशासन उसके रास्ते में रोडा नहीं पढ़ना चाहता था, आपको बता दें कि मुक्तार अंसारी जब जेल में गाजीपुर में बन था, तो उसके रसूख का अलम ये था, कि उसके लिए जेल प्रशासन ने विशेश रूप से जेल के भीतरी एक फिश पर होती थी और तमाम लोगों का दर्बार मुक्तार अंसारी के सामें रता था, जिसमें ना सिर्फ वो उनके मामिले सुल्टाता था, बल्कि अपने नेटवर्क को मजबूत करने का भी काम करता था, कई ऐसे अधिकारी थे जो जेल में उसके साथ मिलने जाते थे, बल्कि आ अंसारी जैसे लोगों का अपराधिक वर्चस इतना स्ट्रॉंग था, जो चाहे वो करते थे, उसमें जिरादिकारी बहुत छोटी कड़ी था, इसी की चलते, मुक्तार अंसारी के सुधा के लिए साल दर साल एंबुलेंस सेवा भी रही उसके साथ, यह वही अंबुलेंस है पास साल दर साल सालो साल रहती है, और शुरुआ से ही इस इंबुलेंस को मुक्तार अंसारी अपने पास इसलिए रखता था, अगर किसी पेशी के वक्त, कहीं जाने आने के वक्त, यह बाहर निकलते वक्त, कोई अपराधिक वार्दात होती है, तो वो उसका जवाब दे सके दर सलिए इंबुलेंस नहीं, बलकि पूरा चलता फिरता किला था, ऐसा मानना है, पूर डिजीपी ब्रजलाल का, जिन्होंने साफ तर पर कहा कि मुक्तार की इंबुलेंस के भीतर ना सिर्फ सैटलाइट फोन, तमाम समेंदन शील, जो हत्यार हैं वो, उसके अलावा तमाम बुलेट प्रूफ की भी चीज़े होती थी, जिसकी वज़े से अगर कोई घटना हो, तो मुक्तार अंसारी उससे साफ तर पर निपड़ सकता था, और यही एंबुलेंस मोहाली में उस वक्त भी मौझूद थी, जबकि वो पेशी के लिए रोपर जेल से लाया गया था, हाल पुलिस की उस काहली का भी नतीजा है, जिसके चलते हैं न सिर्फ उत्रप्रदेश से पंजाब तक यह एंबुलेंस, इन समेधन शील चीज़ों के साथ न सिर्फ पहुँच गई, बलकि लगातार इस्तेमाल होती रही, हाला कि पंजाब सरकार के उपर भी आरोप लगे हैं, कि वो लगातार मुक्तार अंसारी का सपोर्ट कर रही है और उसको बचाने के हर वो प्रत्म किये जिससे कि उसको उत्रप्रदेश की जेल में न भेजा जाए, लेकिन आखिरकार सुप्रीम कोड के निर्देशों के बाद उसको अब उत्रप्रदेश की बांदा जेल में आना होगा और उसके चल उपर चल है तुमाम मुकदमों का निप्तारा भी करना होगा लेकिन प्रेश्णानंद राय का ही मामला हो ऐसा मामला था जिसके चलते मुक्तार अंसारी न सिर्व इतनी बड़ी चर्चा में आया है बलकि उसके नाम से लोग खौब भी खाए लगे क्यों कई पुलिस से भी ज्यादा स्ट्रॉंग नेटवर्क अपरादियों का हो चुका है हाला कि तमाम पुलिस इंकारी इस बात से इंकार करते रहे लेकिन क्रिश्णनंद का परिवार लगातार इस बात का आरोप लगाता रहा कि बगर पुलिस की मुली भगत के इतना बड़ी का स्टारे आई और बदल गई फिर भी कभी उनकी सुनवाई नहीं हुई और वो हर पैत्रे के साथ न सिर्थ गवाहों पर दबाव बनाता रहा बलकि अपना इस्थान अंत्रण ऐसी जेलों में कराता रहा जहां वह सुरचित रह सके इसी का नितिज़ा है कि उत्रप्देश मे जब बीजेपी की सरकाराई और योगी आधितनात मुख्यमंत्री बने उसके बाद तमाव अपरादी जो की यहां पर खत्रा महसूस कर रहे थे वो इस कोशिश में जुट गए कि कैसे वो अपना इस राज्य से दूसरे राज्य में इस्थाना अंत्रण करा सकते हैं मुक्तार अंसारी ने भी उस वक्त तमाम कोश्चे करके अपना ट्रांसफर यहां की जेल से यानि उत्रप्रदेश की जेल से करवा लिया पंजाब की रोपर जेल जहां पर पंजाब में कॉंग्रेस की सरकार है और माना रे जाता है कि वहां के ड्रक्स इंडिकेट से लेकर राजनेतिक नेताओं तक मुक्तार अंसारी की अच्छी पैट थी कई मौका पर मुक्तार अंसारी ने अपने धन और बल दोनों से उनका सहयोग किया इसी के एवज में वहां पर उसको सुरचित रस्ता मिली थी कहा ये भी जाता है कि रोपर की जेल में उसका दरबार और उस अंजाम तक पहुँचने वाले होंगे तो उसमें सबसे बड़ा मुक्तार अंसारी की हत्याका ही होगा क्योंकि अगर सूत्रों की माने पुलिस की माने और हमारे जानकारी के मुताबिक जितने पुखता सबूत पुलिस के पास मुक्तार अंसारी के खिलाफ इस मामले में है उतने किसी और मामले में नहीं दरसल मुक्तारंसारी पर शक्खी नहीं पुक्ता सबूतों के आधार पर पैदा हुआ था क्योंकि जिस वक्तारंसारी इस बात की साजिश कर रहा था कि कैसे कृष्णन रंदराय को बेहद भानक तरीके से मारा जाए उस वक्त उसकी बातों की र रुपए में ख़िदने जा रहा है उस वक्त एक करणों रुपए की कीमत बहुत जादा होती थी जिस वक्त की ये बात है और LMG जी जैसी गन खुले में यानि बाहर यानि सेना से बाहर आ जाना बहुत ही बड़ी बात थी लेकिन इन सब इंजामों को कर पाता इससे पहले ही पुलिस को भनक लग गई और उसको ग्रफतार कर लिया गया और इसके बाद ही मुक्तार अंसाई ने फैसला किया कि एक ए 47 से इस घटना को अंजाम दिया जाएगा कृष्णनन राय की हत्या अपराद की इतिहास में एक ऐसी घटना है जो ना सिर्फ सवाल उठाती है पुलिस की सर्विलांस और उनकी बंशा पर बलकि अपरादियों के उस बेखौफ आलम पर भी सवाल उठाती है फिलहाल अब मुक्तार अंसारी को उत्रप्रदेश लाए जाने की तेजी हो रही है और जैसे ही वो यहाँ आएगा सबसे पहले जो मुक्तमा सबसे मजबूती से सरकार के तरफ से लड़ा जाएगा तो वो होगा कृष्णारंणर राय की हत्या का मामला, उसके पीछे साफ वजर है एक तो कृष्णारंण राय उस वक्त विधायक थे और दूसरे उसी पार्टी की विधायक थे जिसकी आज की तारिक में उत्रप्रदेश में सरकार है इसलिए सरकार के लिए भी रसूख और नाक का सवाल है कि आखिरकार वो अपने विधायक की हत्या के मामले को किस तरह से मजबूती से अंजाब तक पहुचाते हैं अब क्या होगा इसका हश्री वक्त बताएगा लेकिन फिलहाल कृष्णनन्राय जो कि बहुत कम समय के लिए विधायक रहे और बहुत कम समय उनको भीता था राजनीती में लेकिन हमेशा हमेशा के लिए नाम इसलिए चर्चा में रहेगा क्योंकि यह एक ऐसी वारदात का गव बलते फूलते रहते हैं तो कृष्णनन्राय के बारे में उनकी हत्या के बारे में यह थी यूपितक की खास पेशकर अगली बार किसी चर्ची थस्ती की और होगी बात तब तक मुझे दीजिए याद नमस्कार